हेलो गाइस, तो एक बार मैं रोहित फिर से आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल Jupiter Classes में। तो गाइस आज हम पढ़ेंगे इसमें lakes of Jammu and Kashmir, ठीक है गाइस। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ, एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, ठीक है। आप सब बच्चे जो भी वीडियो अभी यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है, वो सब वो सब मुझे क्या करेंगे, वीडियो के COMMENT BOX में लिखकर बताएंगे कि आपको वीडियो कैसी लगती है, हैं, और आपको मेरा पढ़ाना किस तरह का लगता है, अच्छा लगता है नहीं लगता है, ठीक है गाइस। प्लीज़ इसमें humble request to all of you, ठीक है, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे हैं ना, कुछ बच्चे ऐसे हैं, अब मैं यहाँ पर बताना नहीं चाहूँगा बार बार, ठीक है। I think पिछली वीडियो मैंने आपसे बता दिया था, ठीक है। अभी इस वीडियो में हम बात करेंगे lakes of Jammu and Kashmir के बारे में। गाइस I hope कि आप इस वीडियो को अच्छे से देखें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें, ना कर दें guys, depends, totally depends on you. मैं हमेशा से आपको कहता हूँ, ठीक है। बस वीडियो को शेयर कर दिया कीजिएगा, वही मेरे लिए मोटिवेशन होती है। वीडियो को लाइक जरूर कर कर दिया कीजिएगा, ठीक है। ओके, आज हम पढ़ते हैं लेक्स ऑफ जम्मू रीजन। पहले हम देखेंगे जम्मू रीजन के लेक्स जो इंपॉर्टेंट लेक्स होंगी, उसके बाद हम देखेंगे लेक्स ऑफ कश्मीर, जो कश्मीर रीजन की जो इंपॉर्टेंट लेक्स होंगी वही हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है गाइस। तो वीडियो शुरू करते हैं यहाँ से, ठीक है। अभी सबसे पहले हम मानसर लेक के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। मानसर लेक क्या है? ये लेक जो है 55 किलोमीटर जो है जम्मू के ईस्ट में सिचुएटेड है, ठीक है। कितने हाइट पे, अभी याद रखना है कि मानसर लेक कौन से रेंज में आती है। इंपॉर्टेंट जो चीज़ आपको बनती है यहाँ पर याद रखने वाली वो है कि मानसर लेक कौन सी रेंज में आती है, ठीक है। इसके बाद है मानसर लेक एक फ्रेश वाटर लेक है, ठीक है। उसके बाद मानसर लेक जो है एक बहुत ही छोटी सी लेक है, जो कि इसकी अगर हम लंबाई देखें तो एक 1204 मीटर है, ठीक है। लंबाई में अगर इसकी हम विड्थ देखें तो सिक्स फोर्टी फाइव मीटर हमें देखने को मिलती है, ठीक है। अभी एक चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पर है, शेषनाग श्राइन, ठीक है। शेषनाग का श्राइन हमें इसके ईस्टर्न बैंक पे देखने को मिलता है, ठीक है। जब कहीं यहाँ पर कोई फेस्टिव ओकेजन आते हैं तो कुछ लोग वहाँ पर नहाने भी जाते हैं, ठीक है, वहाँ पे नहाना शुभ मानते हैं, ठीक है। इसके बाद है हमारे पास जम्मू रीजन की दूसरी इंपॉर्टेंट लेक गाइस सुरिनसर लेक, ठीक है, सुरिनसर लेक। अब ये सुरिनसर लेक कहाँ पर है, ठीक है, ये नॉर्थ ईस्ट जो है जम्मू जम्मू का, ठीक है, वेस्टर्न शिवालिक के 40 किलोमीटर की दूरी पर ये स्थित है, ठीक है। कितनी है उसके बाद ये भी हमारे पास एक फ्रेश वाटर लेक है, ठीक है। ये भी अगर देखा जाए तो 888 मीटर लंबाई में है और फोर चार सौ चौंतालीस मीटर जो है ये चौड़ाई में है, ठीक है। और it is much loved picturesque tourist spot in, ये भी जो है बहुत ही एक अच्छा टूरिस्ट स्पॉट अगर हम जम्मू रीजन में देखें, ठीक है। इसके बाद चलते हैं आगे हम लेक्स जो है गाइस, यही दो इंपॉर्टेंट लेक्स लगती है मुझे जम्मू कश्मीर का। अगर कोई दूसरे लेक है तो गाइस बता दीजिए, ठीक है। इसके बाद कश्मीर रीजन की लेक्स के बारे में पढ़ते हैं। इसमें तो पता है कश्मीर में बहुत सारे लेक्स हैं, उन तकरीबन उन सबको हमें इस वीडियो में टच करना पड़ेगा, ठीक है। आंचार लेक, ठीक है, अंचर लेक, अंचार लेक कुछ भी, ठीक है। ये लेक जो है ये श्रीनगर में सिचुएटेड है, ठीक है। It is about eight kilometre long, ये तीन आठ किलोमीटर लंबी और तीन किलोमीटर चौड़ी है। ये लेक जो है, ठीक है, फिफ्टीन हंड्रेड एट्टी फाइव मीटर जो है सी लेवल के ऊपर इतने अल्टीट्यूड पे ये लेक पाई जाती है। और इसका हम देखें हाफ इसका एरिया जो है वो एक क्या आता है, मार्श लैंड में आता है। और सिंध नाला फीड दिस लेक, ठीक है, इस लेक में एक नाला आता है, एक नाला बहता है, उस नाले का नाम है सिंध नाला, ठीक है। अगर हम इसके नॉर्थ वेस्ट बैंक पर देखें तो गांदरबल टाउन जो है अंचर लेक के साथ सिचुएटेड है, ठीक है। इसके बाद है गाइस हमारे पास most important lake Dal lake, ठीक है। डल लेक के बारे में थोड़ा जानते हैं। ये श्रीनगर के ईस्ट में गाइस हमें देखने को मिलती है, ठीक है। इसका जो एरिया जो है इस लेक का वो अठारह स्क्वायर किलोमीटर है और ये सेकंड लार्जेस्ट लेक जो है हमारी स्टेट की, कौन सी है गाइस, सेकंड लार्जेस्ट लेक जो है हमारी स्टेट की ये देखने को मिलती है। ये लेक जो है एक मोस्ट ब्यूटीफुल इंडिया की एक बहुत खूबसूरत लेक्स में से एक है, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर नेशनल और एज वेल एज यहाँ तक कि यहाँ पे बहुत सारी मूवीज़ भी इस लेक के इस लेक के ऊपर बनी हुई हैं, ठीक है। इंटरनेशनल टूरिस्ट भी यहाँ पर आते हैं, ठीक है। और इस लेक को jewel in the crown of Kashmir, इसको jewel in the crown of Kashmir भी कहा जाता है और श्रीनगर जीवल भी इसे कहा जाता है, ठीक है। ये लेक जो है इसके इससे ये लेक जो घिरी हुई है मुगल गार्डन से घिरी हुई है, ठीक है। इससे ये लेक जो है इसमें कुछ फ्लोटिंग गार्डन्स भी हैं जहाँ पे बहुत सारी टाइप की वेजिटेबल्स को गाइस उगाया जाता है, ठीक है। इसके बाद अगले टाइप की लेक जो हम पढ़ेंगे वो है गंगाबल लेक, ठीक है। तो गाइस इसकी पीडीएफ, इसकी पीडीएफ और कल वाले लेक्चर की पीडीएफ दोनों ही पीडीएफ साथ में है, वो मैं आपको साथ में कल शेयर कर दूंगा, ठीक है। ये लेक जो है गंगाबल लेक, गंगाबल लेक जो है जो हरमुख माउंटेन, याद रखिएगा गाइस, हरमुख माउंटेन के नॉर्थ ईस्ट स्लोप पे ये पाई जाती है। अगर अप्रॉक्सीमेटली इसकी हाइट देखें तो छत्तीस सौ अबो है, सी लेवल के ऊपर है, ठीक है। ये लेवल जो है 45 किलोमीटर श्रीनगर के नॉर्थ में हमें देखने को मिलती है, ठीक है गाइस। ओके, आगे देखिए फिर है हमारे पास अगली लेक होकरसार लेक, ठीक है। होकरसार लेक जो है गाइस ये श्रीनगर से थर्टीन, सारे लेक श्रीनगर में ही है तकरीबन देखा जाए तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे होकरसार लेक में विंटर सीजन में बहुत सारे बर्ड्स यहाँ पे बाहर से आते हैं, जैसे कि water fowls, shore birds, trans Himalayan species, ये सारी यहाँ पर विंटर सीजन में आती हैं। इसकी जो है हमारे पास इकोलॉजिकल वैल्यू होने के होने के कारण ये लेक जो है इसको कंजर्वेशन कंजर्वेशन रिजर्व अंडर, इसको कंजर्वेशन रिजर्व यहाँ पे डिक्लेयर करा गया है Jammu and Kashmir wild life protection act 1978 के तहत। ये क्वेश्चन पूछा सकता है कि होकरसार लेक को कंजर्वेशन रिजर्व बनाया गया है कौन से एक्ट के तहत, या या क्वेश्चन बनेगा इसका Jammu and Kashmir wild life protection act 1978 के तहत कंजर्वेशन रिजर्व कौन से लेक को बनाया गया है, ठीक है। और 2005 में इस लेक को रामसर साइट, रामसर कन्वेंशन और इसको रामसर साइट का भी क्या मिला है, एक दर्जा दिया गया है। तो उस लिहाज से ये होकरसार लेक एक इंपॉर्टेंट लेक बन जाती है, ठीक है। अगला है हमारे पास कोसरनाग लेक। कोसरनाग लेक क्या है, ये लेक जो है बिटवीन द जो पीर पंजाल रेंज जो है हमारे एक्सट्रीम साउथ वेस्ट जो है कश्मीर वैली की, उसकी पीक्स पर हमें ये देखने को मिलती हैं। इट इज़ लोकेटेड, ये 400 मीटर की हाइट पे हमें ये देखने को मिलती हैं, ठीक है। ये लेक जो है 5 किलोमीटर लंबी है और 3 किलोमीटर चौड़ी है। ये सब नहीं पूछेंगे कितनी लंबी है, बस इसमें इतना याद रखना है कोसरनाग लेक में आपको, ठीक है। कोसरनाग लेक में बस आपको यही याद रखना है कि ये लेक जो है कौन सी रेंज में पड़ती है। तो गाइस ये पड़ती है हमारे पास पीर पंजाल रेंज में। तो अगली एक और है यहाँ पर, यह है हमारे पास शेषनाग लेक। तो शेषनाग लेक जो है हमें दक्षिण, ठीक है, दक्षिणीपोरा टाउन जो है अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट का, जो कि कश्मीर रीजन में आती है, उसके नॉर्थ साइड हमें देखने को मिलती है, ठीक है। अब ये जो है 3600 मीटर सी लेवल के ऊपर हमें देखने को मिलती है। कितनी लंबी है, कितनी चौड़ी है, आपको उससे कोई काम नहीं है। अगर फिर भी पढ़ना है तो पीडीएफ में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आगे देखिए वुलर लेक, ठीक है। वुलर लेक जो है एक इंपॉर्टेंट लेक है, ठीक है। किस लिहाज से, क्योंकि ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है पूरे इंडिया में। इसका अगर एरिया हम देखें तो 189 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया हमें देखने को मिलता है। 16 किलोमीटर लंबी है और 9.6 किलोमीटर ये चौड़ी है और ये झेलम रिवर को पानी प्रोवाइड करती है, ठीक है। यानी कि वुलर लेक जो है ये झेलम रिवर की एक ट्रिब्यूटरी बन जाती है, ठीक है। अगर इसके हम साउथ वेस्ट शोर पे देखें तो सोपोर लाई करता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट। और इसके हम नॉर्थ ईस्ट पार्ट पे देखें तो एक आइलैंड लाई करता है, ठीक है, which has about 15 century ruins. Okay, इसको छोड़ो, ये आप इतना याद रखना कि इसके साउथ वेस्ट शोर पे एक हमें चीज़ देखने को मिलती है। तो गाइज वो कौन सा टाउन है, वो हमें सोपोर टाउन देखने को मिलता है, ठीक है गाइज। तो ये थी कुछ हमारी इंपॉर्टेंट लेक्स, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नहीं किया है तो, ठीक है। वीडियो को शेयर कर लीजिए ताकि आपके दोस्त, आपके फ्रेंड और बाकी बच्चे भी इस वीडियो से इस वीडियो से कुछ सीख सकें, अगर आपने कुछ सीखा है तो, ठीक है। वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं guys. Thank you, God bless you all, love you all, जय हिंद। और जो आपसे feedback, please don't forget to give feedback, इतना ही आज आपसे इतना ही बोलूँगा, don't forget to give feedback, ठीक है। Thank you, God bless you all.